हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का Delhi Karnal RRTS की अपडेट में। गाइज, हरियाणा के अंदर एक और नई रैपिड रेल की लाइन बनने जा रही है। इससे पहले मैंने आपसे दिल्ली फरीदाबाद आरआरटीएस को लेकर चर्चा की थी। आज मैं दिल्ली से करनाल के बीच में बनने जा रही रैपिड रेल की लाइन को लेकर चर्चा करने वाला हूँ और बताने वाला हूँ कि इस ओवरऑल प्रोजेक्ट को कब तक बनाकर तैयार कर लिया जाएगा, इसके अंदर कितने स्टेशन पड़ने वाले हैं, इसके बन जाने से आपको कितना फ़ायदा होगा, कितने समय में आप दिल्ली से करनाल पहुंच सकेंगे और मौजूदा समय में इसकी क्या स्टेटस है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे नए आए हैं और भारतीय इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड कंटेंट देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, एंड तक बने रहिएगा। चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं आज की अपनी इस अपडेट को। गाइज, आप जानते हैं national capital region transport corporation और ncr के अंदर लगभग कई सारी आरआरटीएस की लाइनें बिछने वाली हैं और इसी में से एक दिल्ली पानीपत रैपिड रेल की लाइन थी। और आप कह सकते हैं कि दिल्ली से सोनीपत होते हुए पानीपत तक जो आरआरटीएस बिछने वाली थी उसको अब एक्सटेंड कर दिया गया है और दिल्ली से करनाल तक फाइनली अब रैपिड रेल का कॉरिडोर जो है वो बनाया जाना है। पहले इसे पानीपत तक बनाया जाना था, लेकिन पिछले दिनों केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल खट्टर जी की अगुवाई की वजह से यहाँ पे मुख्यमंत्री नायब सैनी की बैठक में यहाँ पे इन्होंने करनाल तक एक्सटेंशन की जो यहाँ पे अप्रूवल है, जो मंजूरी है वो इसे दी है और इसीलिए यहाँ पे अब सर्वे जो है वो शुरू हो गया है। और यहाँ पे अभी ये बताया जा रहा है कि पानीपत तक यहाँ पे आरआरटीएस का सर्वे हो चुका है। अब सिर्फ पानीपत से करनाल का ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि 15 किलोमीटर का हिस्सा ही बचा है जिसके ऊपर सर्वे किया जा रहा है। तो मंजूरी मिल चुकी है, तो अब ये प्रोजेक्ट पेंडिंग में नहीं पड़ा रहेगा, अब इसके ऊपर काम शुरू किया जाएगा। तो दिल्ली से पानीपत के बीच में अब इसे करनाल तक आप कह सकते हैं कि बनाया जाएगा। टोटल 17 स्टेशन यहाँ पे बनने वाले हैं, 3 स्टेशन करनाल के अंदर ही रहने वाले हैं और यहाँ पे काम बहुत जल्द शुरू होने वाला है। देखिए, सबसे अच्छी चीज़ क्या है कि एक साथ लगभग आप कह सकते हैं कि 250 लोग इसमें सफ़र कर सकते हैं। हर 6 से 10 मिनट के अंदर आपको namo bharat ट्रेनें मिल जाती हैं। और अगर मैं देखूँ तो दिल्ली से करनाल जाने में मौजूदा समय अगर आप देखेंगे तो लगभग डेढ़ घंटे समय लग जाता है इतना। लेकिन इसे यहाँ पे रैपिड रेल के चल जाने के बाद आप कह सकते हैं कि आप दिल्ली से करनाल, जो कि ऑलमोस्ट 117 किलोमीटर का यहाँ पे डिस्टेंस पड़ता है, तो आप 117 किलोमीटर का डिस्टेंस महज 45 मिनट के अंदर तय कर लेंगे। यही फ़ायदा है यहाँ पे इस namo bharat ट्रेन के चलने का। और यहाँ पे आगे की जो बातें हैं वो ये निकल कर आ रही हैं कि अब यहाँ पे दिल्ली सोनीपत पानीपत RRTS को एक्सटेंड कर दिया जाएगा करनाल तक, यानी ओवरऑल जो काम शुरू होने वाला है वो दिल्ली करनाल RRTS के ऊपर शुरू होने वाला है। और आपको बता दूं हरियाणा के अंदर ये पहली लाइन है, इसके अलावा एक और लाइन यहाँ पे तैयार की जानी है जो कि दिल्ली फरीदाबाद RRTS की है, जिसको लेकर मैंने लास्ट वीडियो में बात की है। आप वो वीडियो देखना चाहें तो जाकर देख सकते हैं। जी, हरियाणा को दो दो रैपिड रेल की लाइनें मिलेंगी और आप कह सकते हैं कि काफ़ी अच्छी कनेक्टिविटी यहाँ पे आने वाले दिनों में यहाँ के लोगों को मिलने वाली है। काफ़ी आप फ्रीक्वेंटली और साथ ही में यहाँ पे सीमलेस कनेक्टिविटी आपको मिलेगी और आपका ट्रांसपोर्टेशन बहुत बेटर रहने वाला है। आने वाले दिनों में यहाँ पे रैपिड रेल 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड के साथ चलेगी, जो कि अपने आप में एक अलग ही एक्सपीरियंस आप लोगों को देगा। चलिए, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। बाकी आप बताइए आपकी क्या राय है इस दिल्ली करनाल RRTS को लेकर, और आप कमेंट करके बताइए कि अगली वीडियो किस चीज़ के ऊपर मैं बनाऊँ। जी, टॉपिक सजेस्ट कर सकते हैं आप। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही रखता हूँ। अगर ये वीडियो पसंद आई हो, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली अपडेट्स आप देख सकें, और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो में इतना ही रखता हूँ। इतनी ही बातें रिपोर्ट के अंदर बताई गई हैं। जैसे ही आगे की चीज़ें निकल कर आएंगी वो मैं आपको बताऊँगा। तो जब तक के लिए रखिएगा आप लोग अपना ख्याल। Hope to see you again. Bye bye guys.